मध्य प्रदेश की मंडियों में नई उड़द की आवक का श्री गणेश हो चुका है। मुहूर्त में नई उड़द चौंसठ सौ रुपये प्रति क्विंटल के पास बिकती दिखाई दी है। नई उड़द में फिलहाल नमी ज्यादा बताई जा रही है। मध्य प्रदेश के अधिकांश मंडियों में 25 सितंबर के बाद से नई उड़द की आवक का प्रेशर बढ़ने की उम्मीद है। दरअसल इस साल महाराष्ट्र, कर्नाटक और राजस्थान में फसल कमजोर है। मध्य प्रदेश में टीकमगढ़, छतरपुर, सतना की तरह फसल अच्छी बताई जा रही है, जबकि मध्य प्रदेश के अन्य जिलों में सोइंग कम हुई है, जिससे फसल औसतन कम रहेगी। वहीं मध्य प्रदेश में आगे भारी बारिश की संभावना भी जताई गई है। यदि भारी बारिश होती है तो क्वालिटी का नुकसान दिखाई दे सकता है। उत्तर प्रदेश के ललितपुर में भी उड़द की फसल काफ़ी अच्छी देखने को मिली है। कुल मिलाकर देश में उड़द का उत्पादन पिछले वर्ष से बेहतर बताया जा रहा है, लेकिन घरेलू मांग की सप्लाई के लिए काफ़ी कम है। ऐसे में भविष्य में लंबी मंदी का फिलहाल कोई भी अनुमान नहीं है। वहीं अभी पुरानी उड़द का भाव चौहत्तर सौ से छिहत्तर सौ, मीडियम तिरसठ सौ से अड़सठ सौ रुपये, जबकि हल्की उड़द पच्चीस सौ से पैंतालीस सौ रुपये प्रति क्विंटल मंडियों में देखने को मिल रही है। मसूर में भी खरीदारी काफ़ी कमज़ोर रहने से और बिकवाली का दबाव लगातार बढ़ने से ऊपर से कीमतों पर दबाव बनता हुआ दिखाई दिया है। Bureau report, market times TV.